बिजेपी नेता मनीश कस्यफ हमारे साथ हैं मनीश जी पठना कम रहना होता है चुकि आप जब यूटूबर कहे जाते थे वीडियो बनाते थे तो पठना आना जाना लगाता रहता है लेकिन आप दिल्ली जादा रह रहे हैं कहा यह जा रहा है ihn इस तरह की च कंड है और गो डंटिक्छिंटी आई प्लिखनमंों देखने को मिन प्यूज हुआ है तो इस तरह की चर्चा है दूसरी तरह बंगाल में जो घटना होई है मनीश का स्रफ की हर जगह नजर होती थी अब एक बीजेपी के नेता होने के नाते जो है अब कैसे देखते हैं जारखंड में तो मैंने तीन महीना पहले ही बोल दिया था कि हैमन सोरेन की सरकार जाने वाली है और हैमन सोरेन उस समय जेल में थे मैंने बोला कि जेल से जैसे हैमन सोरेन निकलेंगे चमपई सोरेन जो है उनका पाटी छोड़के भागेंगे और मैं आज भी बोला हूँ कि जारखंड में बीजेपी जो है 60 प्लस सीट पे जाएगी और बीजेपी सरकार बनाएगी उसके पीछे रीजन ये है कि बंगलादेश से कुछ जो है बंगलादेशी और रोहंगिया जो है जारखंड में आके आदिवासी लोगों का जो डेमोग्राफी है पूरा बदल के और वहां पे जमाई टोला बना थी वह घट के जो है 22 परसेंट 23 परसेंट पे आ गई है तो जरखंड में जो है बीजेपी की सरकार बनने वाली है बंगाल में जो है ममता बनर जी ने ममता बनर जी बंगाल की जो है ग्री मंत्री है मुख मंत्री है और हेल्थ मिनिस्टर भी ममता बनर जी है मतलब स्वास्त म सो रहे हैं देखा जा रहा है ओर ढूरत जो लाटार्ष में capacity दिसी में तो फिर दूर्थों सचोनिक भी लिएमारे कि भते णीने अटिकिर रही देखांटे हैं कि 파ट्व उपारश रहे हैं और ये जो जनसैला बंगाल में उखड़ा है ये बंगाल की बेहन बेटियों के सुरक्षा के साथ ममता बनर जी को पूरे बंगाल से उखाड़ के फेकेगा और वो ममता नाम है ममता और जिसके सीने में ममता नहीं है और एक महिला के प्रती एक डॉक्टर के प्रती ममता नहीं है जिसका गैंगरेफ होता है वो खुद स्वास्त मंत्री है और उसके बावजूद जो है उस पे जांच नहीं बिठाती है उनके जो पुलिस अधिकारी है ज जो प्रत्याशित घटनाएं हो रही है उसको लेकर क्या बंगाल में तो मैं जाते ही रहता हूं और जॉइन करने के बाद भी मैं गया बंगाल में राष्टपती सासन लागू कर देना चाहिए और मुझे लग रहा है कि बहुत जल्द जो है आप लोगों को सुनने को भी और झ्कष दे इस सब्सें नहीं ह में रहे जे में बहुत सरकार करें देखे बहुँ सारी चीजे आपके सामने नहीं आएगा मेरे सामने नहीं आएगा मीडिया में बता के बहुत सारी चीज़ा नहीं होता है अजीत डोबाल को जो करना है कर रहे हैं बंगाल के बड़े बंगलादेश के बड़े बड़े नेता जो है आज घुटनों पे आ गए है और जूक गए है तो सारी सचाई जो है बहुत जल्द सामने आपको देखने को मिलेगा बताइए कि 2025 म जो है कि अधिकारी जो है वह कुछ अधिकारी जो है निरंकूस हो गया है वो चीजो को सुनते नहीं है अधिकारियों का क्या है उनका तो 40 साल का नोकरी है मुस साल का उम्रिया नोकरी होता है więks कि 8 यहाहां मलाई Operations üे ौहां मलाई मलाई क國家 प्रोटोकॉल में बंद गया है मनीश जी यह सवाल जो आपने उठाया है मौजूदा नहीं पहले से आप उठाते रहे हैं लेकिन आपको नहीं लग रहा है कि अब बहुत कुछ जो है देखकर भी आपको जो है खामोश रहना पर सकता है नहीं मैं खामोश नहीं रहता हूँ जैसे पूल गिर रहा था लगातार तो मैंने आवाज उठाया था और मैंने स्पी सिस्टम जो है और मतलब होता है किसी को रोख देना और संट अंचल कारेयालय है तक हम लगातार एक्षन ले रहा है लगना उनके उपर मैंने विडियो भी बनाया था वो और पूज़ेटिव के साथ उन्होंने में यह एक्टिंग कि बहुत सारे लोगों का सिकायत आता है और इस पर हमें काम करना चाहिए तो सच में अगर ब्लॉक को हम लोग सही कर दिया और ब्लॉक से जो है क्रप्सन को अगर हम लोगों ने दूर कर दिया तो फिर जो है बिहार का सबसे बड़ा समस्या का समाधान हो जाएगा और 200 प्लस जो है वो एंडिये चला जाएगा लिकिन ब्लॉक पर हम लोगों को ध्यान देना होगा एक आखरी सवाल मनिश का सबाब से कि 2025 में सभी तैयारी में जुट गया है पार्टी हो या फिर जो नेता है वो तैयारी कर रहे हैं मनिश कर्षप नेता हो गया और चर्चा 2024 में भी थी लेकिन चुनाब नहीं लड़ेया बचीस में क्या तैयारी है देखे नरेंदर मोदी जी ने 15 अगस्त को मंच से बोला कि एक लाख नए युवाओं को जो नॉन पॉलिटिकल बैक्ग्राउंड से हैं नॉन कॉर्पोरेट बैक्ग्राउंड से हैं मतलब कि किसी बिजनस घरान है किसी बरतव करने से लोगों को राजनिती में अना चाहिए और महीं ये बात पहले सेह रहा हूं कि मिडल क्लास कि समझ्षय जो मिडल क्लास समझ सकता है गरी इस चाहिए और नरेंदर मोधी जी सेम बात जो है 15 अगस्त को इस बार किसके खिलाफ आप चुनाव लड़ेंगे बिहार में, अगर 2025 में आपको टिकट दिया आयता है BJP से, किसका नाम लेंगे आप, कौन सा वो उमिद्वार होगा, कौन सा वो नेता हो जिसे खिलाफ आप चुनाव लड़ेंगे? और मेरे से जितना होगा, मेरे पास जितना नौलेज है, उसी साब से जो है, मैं चीजों को दुरूस्त करने के लिए चुनाव लड़ेंगे, किसी ब्यक्ति के खिलाफ नहीं लड़ेंगे? कौन सा सक्स होगा, जिससे मनिस का सब चाहेंगे, फाइट करें, सामने सामने लड़ेंगे, और हम चुनाव जितकर हम दिखाएं? देखे, ऐसा कुछ नहीं है, मैं मतलब केश पर कुछ नहीं बोलना चाहता हूँ, लेकिन मैं आप जो सवाल पूछ रहा हूँ, उसका जवाब दे दे रहा हूँ. तेजस्वी यादो जी, रागोपूर दियरा से इस बर चुनाव हारने वाल हैं, क्यूंकि आप ये माइक उठाई हैं, और रागोपूर दियरा में जाके लोगों से पूछिए, कि उन्होंने रागोपूर दियरा में कितना बार वो आए हैं, और रागोपूर दियरा के बिदानसभा में नहीं गए हैं उनको जाना चाहिए नहीं गए आज नितिन गड़करी के पास जो है रागोपूर दियारा का 1 जा पूल तो पूल बन रहा है तो जो जो है यह वह सी उसमें यह यह ded के पुल्वा भागलपूरी 2004 में बीजेपी सरकार नहीं था उस समय पूल की बात हुई थी, 2015 में पूल का सिला नियास हुआ था, और लालू जी के जनम दिन के औसर पे पूल का उधगाटन होने वाला था, पुलवा जो है भरष्टचार को जेल नहीं पाया, इसलिए भागलपूर का पूल, सत्रा सोकडोर का पूल, पूरे भारत में उठ हाके देख लिजे, एक पूल तीन बार नहीं गिरा है, यह तीन बार गिर गया और अभी भी मैं कहे रहा हूं कि आप लेके चलिए, रिबाउंड है, मैं टेस्ट कीजे, वो गिरेगा, क्यूंकि तेजस्वी यादो जी, दू बार पत परिवाहन मंत्री थे, भागलपूर इसमें भी जो है, ऐसा होगा और यहां से एंडिय की तरफ रुख करेंगे, देखे, महागटवन्दन की इस्तिति ऐसी है, कि आप जब चीजों को समझने का प्रियास करेंगे, तो वहां के जो विधाया के इमेल सी है न, उन लोगों का फंड जो है लिखवा लिया जाता है, और कौन लिखवाता है आप सभी को पता होगा, हमारे पास भी बहुत सारे लोग जनकारी देते हैं, वहां के विधायक नहीं खुस है, वो लोग बोलते हैं कि हर तीन महीना में मोटा अमाउंट जो है, पता नहीं कौन से भगवान जी के उपर चढ़ाना पड़ता है, भेज अब जाके पता कीजे कि ये बात सही है कि नहीं, इसलिए जो है न बहुत सारे नेताओं ने जो इस बार वोटिंग हुआ, तो पाटी छोड़ा, ये सचा है कि नहीं, चलिए नहीं, ये चीज़े जनता को जानना चाहिए, ये चीज़े आप लोग नहीं दिखाते हैं, इन पाटी जहां से भेजेगा, वहां से हम लोग अपना काम करेंगे, और अपने हिसाब से करते रहेंगे, लड़ते रहेंगे, और बिहार के लिए कुछ ना कुछ तो करेंगे. बहुत बोश्चुक लिया, मनीश कस्यप निव जटीन से बात करने के लिए हमारे साथ मनीश कस्यप थे और इन्हों ने खुल कर कहा है कि 2025 में पाटी चाहिए, तो मेड़ी भी एक्षा है, मैं चुनाब लड़ू, वहीं तेजस्वी को लेकर, लालू को लेकर, और बीजेप से जीत होने वाली है, क्याम राविन मनीश उनियाक साथ रजनीश कुमार, न्यूज एटीन पटना